B.A. थर्ड ईयर की कक्षा में आप सभी का पुनः स्वागत है। गीता के तृतीय अध्याय के अध्ययन को आगे बढ़ाते हुए अब हम तेरहवें श्लोक से अध्ययन प्रारंभ करेंगे। पूर्व पीठिका के रूप में बता दें कि हम ये पढ़ चुके हैं कि कर्म अर्थात जो विहित कर्म है, शास्त्र विहित कर्म है, उनको संपादित करना मन, प्रत्येक मनुष्य का कर्तव्य है। और इन कर्तव्यों का, इन कर्मों को संपादित करते हुए उसे किसी प्रकार के पाप का भागी नहीं होना पड़ता। लेकिन ये विहित कर्म क्या है? जिसे हम तीन ऋण उतारने के लिए, अर्थात जो हमारे ऊपर देव ऋण, पितृ ऋण और <coughs> गुरु ऋण है, उनको हम संतानोत्पत्ति, देवताओं के निमित्त होम इत्यादि करके, भूख इत्यादि अर्पण करके तथा स्वाध्याय के द्वारा हम ऋषि ऋण से ऋण होते हैं। ये सारी बातें आप फर्स्ट ईयर में अच्छे से पढ़ चुके हैं भारतीय संस्कृति के अंदर। इसे यहाँ पर पुनः दोहराने की आवश्यकता नहीं है। इसी प्रकार से जो हिंसा हम प्रतिदिन किसी न किसी अनजाने में हमारे द्वारा होती रहती है, अनजाने का अर्थ क्या है कि यदि हमारे चलने से, बोलने से, किसी भी कार्य का निर्वाह करते समय या ओखली में कूटने से, चक्की में पीसने से जो एक प्रकार से अवश्यंभावी हिंसा होती है जिसका हम निषेध नहीं कर सकते, जिसको हम परित्याग नहीं कर सकते, तो उससे ऋण होने के लिए पंच महायज्ञ की कल्पना की गई है। जब हम भारतीय संस्कृति का अध्ययन किया तो हमने ये भी देखा कि गृहस्थ का कर्तव्य केवल अपने लिए भोजन पकाना नहीं है, अपितु वो उसके ऊपर जो आश्रित है और उसके साथ साथ अतिथि को भोजन करवाना, जिसे हम कहते हैं मनुष्य यज्ञ है, जिसे हम जानते भी नहीं हैं, उसको प्रति भी हमारा जो कर्तव्य है उसका हमें निर्वाह करना होता है। तो यहाँ कहने का तात्पर्य क्या है कि हम जो भी कर रहे हैं, यदि हम खाना बना रहे हैं, हम केवल अपने लिए ही उदर पूर्ति के लिए उसको पकाते हैं, तो निश्चय ही वो हम बहुत स्वार्थ बुद्धि होती है। वहाँ किसी और का हमने ध्यान नहीं रखा है, केवल हम अपने लिए ही वो कर्म कर रहे हैं। तो जिस कर्म के द्वारा हम अपने साथ साथ अपने समाज का, अपने जिस पृथ्वी पर हम रह रहे हैं, जिस परंपरा से को हमने प्राप्त किया है, उन समस्त परंपराओं का यदि हम ध्यान नहीं रखते तो हम बहुत ही संकीर्ण मनोवृत्ति के मनुष्य कहे जाएंगे।
संसार में जन्म लिया है तो यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे की भावना के अनुसार, विचार के अनुसार हमें इस जगत में रहने वाले समस्त जीवों का भी ध्यान रखना होता है। इसी बात को यहाँ पर वो इस श्लोक के माध्यम से समझा रहे हैं कि यज्ञ शिष्टाशिना संतो मुच्यन्ते सर्वकिल्बिषै भुंजते ते तु अगम पापा ये पचंती आत्म कारणात्। यज्ञ शिष्टाशिना संतः, यज्ञ यज्ञात, यज्ञ शिष्टाशिना यज्ञात शिष्टः, यज्ञ से जो बचा हुआ है, यज्ञात शेषात अर्थात यज्ञ से जो शेष है उसका जो अशन करता है, अश्नंती अर्थात खाता है, उसको जो भोगता है वो हुआ यज्ञ शिष्टाशिना। यज्ञ से शेष बचे हुए का भक्षण करने वाले संत सर्व किल्बिषै मुंचन्ते, समस्त प्रकार के किल्बिष अर्थात पापों से मुक्त हो जाते हैं। भुंजते तु अघम पापा ये तो पचन्ति आत्म कारणात्, ये आत्म कारणात् पचन्ति, केवल अपने लिए ही, आत्म कारणात् केवल अपने शरीर का पोषण करने के लिए, अपनी उदर पूर्ति के लिए ही भोजन पकाते हैं। ते तो अघम भुंजते, वे मानो साक्षात पाप का ही भक्षण करते हैं। पापा का है पापात्मा, अर्थात जो पापात्मा है वही केवल अपने लिए जीवन जीते हैं। पुण्यात्मा का जीवन तो लोक के लिए होता है। इसीलिए गृहस्थ के जो है हमारे यहाँ सबसे उप, जो गृहस्थ धर्म का निर्वाह करने वाले गृहस्थ व्यक्ति हैं, उनको समाज में सबसे ऊपर स्थान दिया जाता है। ऊपर स्थान देने का अर्थात उसे समस्त आश्रमों का आधार कहा गया है, क्योंकि शेष जो तीन आश्रमवासी हैं अर्थात ब्रह्मचर्य में निवास करने वाले, वानप्रस्थी और जिन्होंने संन्यास ले लिया है, वे उनका जीवन गृहस्थ पर ही निर्भर करता है। तो इस प्रकार से वो एक दूसरे का उपकार करते हैं। जब वहाँ पे वो इसके पहले श्लोक में कहते हैं कि तुम देवताओं का उपकार करो, उनका वर्धापन करो और प्रसन्न होकर देवता तुम्हारा वर्धापन करेंगे, तुम्हारी वृद्धि करेंगे, उत्कर्ष प्रदान करेंगे। तो वहाँ विचार यही है कि हम इस संसार में आए हैं तो हमें दूसरे के हितों का भी ध्यान रखना है, केवल अपने लिए ही नहीं, अपने स्वार्थ के लिए, अपने लाभ के लिए कोई कार्य नहीं करना। यदि हम दूसरे का ध्यान रखेंगे तो दूसरा भी हमारा ध्यान रखेगा। हमसे जो शक्तिशाली हैं उनको भी हमें अर्पण करना है, प्रसन्न होकर वो हमें अर्पण करेंगे। जो हमसे कमज़ोर हैं, चाहे वो सामाजिक स्थिति में हो, चाहे वो आर्थिक रूप से, जिस रूप से भी, यदि वो हमसे कुछ कमज़ोर हैं तो उनको संरक्षण प्रदान करना हमारा कर्तव्य हो जाता है। तो एक प्रकार से अपने जो भी हमारे समाज में हमारे साथ रह रहे हैं, उनका ध्यान रखना, उनको उचित संबल प्रदान करना, उनके भरण पोषण का भी उत्तरदायित्व लेना, ये मनुष्य का कर्तव्य होता है और इसलिए उसको उन विहित कर्मों, शास्त्र विहित कर्मों को संपादित करने का आदेश है। और यही बात वो यहाँ पर इस श्लोक के माध्यम से स्पष्ट करते हैं कि जो केवल अपने लिए था तो उन्हें किसी अन्य की अपेक्षा ही नहीं है, अन्य का ध्यान ही नहीं है, वो वास्तव में पापी होते हैं। अब इसको ही वो आगे और समझा रहे हैं कि क्यों जरूरी है यज्ञ, क्योंकि पहले उन्होंने कहा है यज्ञ अर्थात यज्ञ के लिए जो कर्म करते हैं, तो यहाँ पर वो कह रहे हैं अन्नात् भवति भूतानि पर्जन्यात् अन्न संभवा यज्ञात् भवति पर्जन्यो यज्ञः कर्म समुद्भवा। अन्नात् भवन्ति भूतानि, कि अब जो समस्त प्राणी है, भूत जगत है, वो अन्न से, अन्नात् भवन्ति, अन्न से उत्पन्न होते हैं। भूतानि अन्नात् जाय भवन्ति, समस्त प्राणी अन्न से उत्पन्न होते हैं। अन्न संभवा पर्जन्यात्, पर्जन्य अर्थात बादल या वृष्टि से वर्षा होती है। यज्ञात भवति पर्जन्यो, और ये पर्जन्य अर्थात वृष्टि किससे होती है? कहते हैं वो यज्ञात भवति, यज्ञ से होती है। और यज्ञ कैसे होता है? कर्म, कर्म समुद्भवा, और यज्ञ कर्मों से उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर एक क्रम बताया गया है, एक सृष्टि का क्रम बताया गया है कि संसार में कौन है? जीव है। तो जीव किससे उत्पन्न होते हैं? अन्न से होते हैं। अन्न कैसे उत्पन्न होता है? वृष्टि अर्थात बादलों से। बादल वृष्टि करते हैं और उससे अन्न उत्पन्न होता है, जिससे जीवों का पोषण होता है। लेकिन ये पर्जन्य कैसे बनते हैं? तो उसको कहते हैं कि पर्जन्य यज्ञ से उत्पन्न होते हैं। जो यज्ञ का धूम उठता है वो पर्जन्य अर्थात बादलों का निर्माण करता है और उससे वृष्टि होती है। और ये यज्ञ किसे क्या हम कहते हैं? कहते हैं कर्म समुद्भवा, वो कर्म से उत्पन्न होते हैं। अर्थात अग्नि में जो हम आहुति देते हैं उस कहते हैं कि वो सूर्य की किरणों में स्थित होती है, सूर्य से वृष्टि होती है अर्थात बरसात होती है और उस बारिश से अन्न उत्पन्न होता है, अन्न से प्रजा उत्पन्न होती है और यज्ञ कर्मों से उत्पन्न होता है। यज्ञ कर्मों से अर्थात जो विहित कर्म है उनको करने से। तो इसलिए एक हम जब कहते हैं कि वैदिक संस्कृति यज्ञ प्रधान है, तो इस यज्ञ का उद्देश्य है कि पर्जन्य का निर्माण हो। उसके लिए यज्ञ के धूम को जब जगह स्थान स्थान पर जब यज्ञ होता था, उससे उत्पन्न होने वाले धूम से पर्जन्य का निर्माण होता है। तो ये जो एक कारण कार्य भाव की जो परंपरा है, तो हमें कर्म किस लिए करना है? ताकि लोकानुग्रह हो सके, लोक में मर्यादा बनी रहे, एक दूसरे के प्रति हमारे अंदर उपकार करने की प्रवृत्ति बनी रहे। तो इस परंपरा का निर्वाह आवश्यक है। यहाँ इसको यदि हम देखें कि ये यहाँ पे कृष्ण जो अर्जुन से क्यों कह रहे हैं इस बात को, कहते हैं प्रत्येक कार्य किसी ना किसी कारण से होता है और उस परंपरा का उच्छेद नहीं होना चाहिए। यदि यहाँ पे वो अर्जुन को जब समझा रहे हैं तो पूरी एक उसको जब वो ज्ञान की बात करते हैं, ज्ञान योग का उपदेश देते हैं, तो वहाँ पे वो आत्मा के माध्यम से देते हैं कि आत्मा निस्संग है, साक्षी है, कर्म नहीं करती है। ये सारी बातें स्थित प्रज्ञ, फिर वो कहते हैं समत्व बुद्धि अपने अंदर उत्पन्न करे कि अपने अंदर यदि तू तटस्थ बुद्धि से कोई कार्य करता है तो निश्चय ही उससे होने वाले फल का तू भोक्ता नहीं होता, और जब फल का भोक्ता नहीं होता तो उससे उत्पन्न होने वाला जो भी पाप पुण्य है वो तेरे ऊपर प्रभाव नहीं डालता। वो एक ज्ञानी की बात है, लेकिन ज्ञानी होने के साथ साथ का अर्थ ये नहीं है जब वो कहता है कि मैं कर्म में क्यों डाल रहा हूँ, कहते हैं लेकिन कर्म से तेरा छुटकारा नहीं है, क्योंकि मनुष्य का कोई भी क्षण ऐसा नहीं होता जब वो कर्म किए बगैर रह सके। लेकिन कर्म को हम किस प्रकार से संपादित करें कि उन कर्मों का दुष्प्रभाव हमारे ऊपर नहीं पड़े। वह हमें अपने जो चित्तवृत्ति है उसको शुद्ध करने की आवश्यकता है, हमारे जो विचार हैं उनको शुद्ध करने की आवश्यकता है। जब हम शुद्ध मन से, शुद्ध आत्मा से कोई कर्म करते हैं तो वो उसके अंदर किसी भी प्रकार की विकृति नहीं रह जाती, और विकृति नहीं रहने पर उससे उत्पन्न होने वाला पाप भी हमें नहीं लगता। अगर तू इस युद्ध को धर्म युद्ध मान करके कर रहा है तो इससे उत्पन्न होने वाली हिंसा का तो उत्तरदायी नहीं होगा, क्योंकि ये युद्ध तेरा निमंत्रण नहीं है। यहाँ बहुत सारी मर्यादाओं की स्थापना करनी है, इसलिए इस युद्ध को करना आवश्यक है। इसको हमें इस संदर्भ में देखना चाहिए। अब उसके आगे वो कहते हैं, क्योंकि एक पूरी जीव की परंपरा उन्होंने सृष्टि की परंपरा इसमें बताई है, इसके आगे वो कहते हैं कि केवम प्रवर्तितम चक्रम न अनुवर्त्यति यह अघायुर, एक सेकंड, कर्म ब्रह्मोद्भवं विद्धि ब्रह्म अक्षर समुद्भवं तस्मात् सर्वगतं ब्रह्म नित्यं यज्ञे प्रतिष्ठितम। कर्म ब्रह्मोद्भवं विद्धि, कर्म को तू ब्रह्म से उत्पन्न हुआ जान, क्योंकि इसके पहले श्लोक में कहा गया है कि यज्ञ कर्म समुद्भवा, यज्ञ कर्म से उत्पन्न होते हैं, पर ये कर्म किससे उत्पन्न होंगे तो उसको यहाँ पे वो स्पष्ट कर रहे हैं कि कर्म ब्रह्मोद्भवं विद्धि, कर्म को तू उन ब्रह्म से उत्पन्न हुआ जा। ब्रह्म किसे कहा इन्होंने? वेद से, क्योंकि यहाँ शास्त्र विहित कर्मों को करने की बात कही है, वहाँ हमें उसका विधान मिलता है। वेद का अर्थ होता है ज्ञान, और इसीलिए जो ज्ञान रूप है उसे हमने कहा वेद, उसको वेद संहिता और संपूर्ण वैदिक साहित्य हम उससे ग्रहण कर लेते हैं। तो ए कर्म ब्रह्मोद्भवम विद्धि, कर्म को तू ब्रह्म अर्थात वेद से उत्पन्न हुआ जान, ब्रह्म अक्षर समुद्भवम, और ब्रह्म किससे उत्पन्न होता है? अक्षर।
यहाँ यदि हम अक्षर की बात करें तो अक्षर का अर्थ होता है जिसका शरण नहीं होता, जिसका कभी क्षय नहीं होता। तो जो कर्म उत्पन्न हो रहे हैं, जो वेद उत्पन्न हो रहे हैं, वो भी कैसा है? अविनाशी है। तो वो ब्रह्म अर्थात वेद अक्षर से उत्पन्न होते हैं, उस अविनाशी परमात्मा से उत्पन्न होते हैं, इसलिए अक्षर ब्रह्म की बात कही गई है। तस्मात् सर्वगतम ब्रह्म, इसलिए ये सब जगह व्याप्त ब्रह्म अर्थात वेद जो है वो नित्यम यज्ञ प्रतिष्ठितम, सदा ही उस यज्ञ में स्थापित रहते हैं। यहाँ पर उस संसार चक्र का जो मूल है, कर्म है, उसका यहाँ पर बात कर रहे हैं कि संपूर्ण प्राणी जो उन्होंने कहा अन्न से उत्पन्न होते हैं, अन्न से वृष्टि होती है, वृष्टि से यज्ञ होता है, और उस यज्ञ से उत्पन्न होने वाले कर्मों से, यानी कि यज्ञ किससे उत्पन्न होता है? विहित कर्म, शास्त्र विहित कर्मों से उत्पन्न होता है। और वो कर्म समुच्चय को, अर्थात जो हम कर्म कर रहे हैं जिससे हम यज्ञ की उत्पत्ति मान रहे हैं, वो किससे उत्पन्न हो रहा है? वो वेद से उत्पन्न हो रहा है। वेद किससे उत्पन्न हुए? वो उस अक्षर ब्रह्म से उत्पन्न हुए, उस परमात्मा से उत्पन्न हुए हैं। और वो अक्षर ब्रह्म सर्वव्याप्त है, सर्वव्यापक है, अर्थात संपूर्ण जगत में व्याप्त है, ब्रह्मांड में व्याप्त है। और इसमें क्योंकि सब जगह व्याप्त है, वही यज्ञ में प्रतिष्ठित रहता है। यहाँ जो ये क्रम एक बताया कि ये संपूर्ण जगत, सीधी सी बात यह है कि उस अक्षर से निसृत है। यदि इसको हम ज्ञान योग के इसमें देखें तो कहेंगे जो अक्षर से उत्पन्न है वो भी अक्षर होगा, और यदि कर्म की दृष्टि से देखें तो उससे जो उत्पन्न हो रहा है, जब वो वेद से अर्थात ज्ञान से उत्पन्न हो रहा है, तो जिन विहित कर्मों को संपादित करने की बात कर रहे हैं तो उनका भी जो फल है वो हमें बंधन में नहीं बांधता। जब हम लोभ से आसक्ति के साथ किसी कर्म को संपादित करते हैं तो निश्चय ही वहाँ पर उस आसक्ति के कारण हमारी एक वासना उसमें बन जाती है, उसको प्राप्त करने की इच्छा जो हमारे मन में जागृत हो जाती है, और उसको नहीं प्राप्त करने पर जो एक व्याकुलता होती है या हमारे मन में एक नैराश्य उत्पन्न हो जाता है, यह उन समस्त विकृतियों से मुक्ति हो जाती है। यदि हम आशा ही नहीं रखेंगे तो उस फल का जो भी हमें प्राप्त हो रहा है, चाहे उस युद्ध में हमें मृत्यु हो, तो हम उससे भी निरपेक्ष रहेंगे, चाहे हमारी स्वयं की हो, चाहे सामने वाले की हो, प्रतिपक्ष की हो, तो हम उससे निरपेक्ष रहकर उसे केवल अपना कर्तव्य मानते हुए उस धर्म का हम निर्वाह करते हैं, युद्ध धर्म का वहाँ निर्वाह करते हैं। इसी क्रम को यहाँ पर कृष्ण अर्जुन को समझा रहे हैं। तो एवं प्रवर्तितम चक्रम न अनुवर्त्यति ही यः अघायु इंद्रियारामो मोघम पार्थ सजीवति।
कि हे पार्थ, यह जो व्यक्ति इही इस संसार में एवं प्रवर्तितम चक्रम न अनुवर्त्यति इह यह, तो जो व्यक्ति, जो पुरुष इस संसार में जिसने जन्म लिया है, इस प्रकार से प्रवर्तित प्रारंभ किए हुए या उस प्रकार से चलाए हुए चक्रम, इस चक्र का, कर्म चक्र का, सृष्टि चक्र का निर्वाह नहीं करता है, उसके अनुसार व्यवहार नहीं करता है, न अनुवर्त्यति, अनुवर्तन नहीं करता है, उसके अनुसार व्यवहार नहीं करता है, अघायु इंद्रियारामो मोघम पार्थ स जीवति। स वह पुरुष इंद्रियारामः अर्थात इंद्रिय के सुखों का ही केवल भोक्ता होता है, उनको ही भोगने वाला होता है। अघायु, अघ आयु, अघ यानी पाप, ऐसा व्यक्ति पापायु अर्थात वो कितना ही लंबा जीवन यापन कर ले, लेकिन वो आयु क्या हुई उसकी, पाप हो गई, विकृति से युक्त हो गई। तो ऐसे वो पाप जीवन का भोगने वाला होता है और उसका वो जीवन कैसा है, मोघम जीवती, वो व्यर्थ में अर्थात इस संसार में आने का उसका कोई लक्ष्य नहीं रह जाता। अर्थात जहाँ पर जो बात कही जाती है हमारे सामान्य भजनों में, ऋषियों में, कहावतों के द्वारा कि केवल हम खाने के लिए संसार में नहीं आए हैं। जब हमें मनुष्य जीवन मिला है, बड़े भाग मानुष तन पायो, तो वहाँ उसका कहने का तात्पर्य है कि यदि हमें मनुष्य का जीवन प्राप्त हुआ है तो निश्चय ही हमें ऐसे कार्य संपादित करने चाहिए जो आने वाली पीढ़ी के लिए आदर्श बन जाएं, उसके लिए एक दिशा निर्देश का कार्य करें। और मनुष्य का जीवन केवल खाने पीने सोने, जिसे हम कहते हैं कि आहार निद्रा भय और मैथुन, इसी में ही व्यतीत नहीं हो जाना चाहिए, क्योंकि उसकी श्रेणी पशुओं से अलग है। पशु से अलग होने का, क्योंकि वहाँ पर पशु में वो विवेक नहीं है कि वो किन कर्मों को करे, इसलिए उसका जीवन तो केवल आहार निद्रा भय मैथुन में व्यतीत हो जाता है। लेकिन मनुष्य को कर्म करना है, उसको कर्म करने का अधिकार है, उसको विवेक बुद्धि है कि वो किन कर्मों को करे, और इस विवेक बुद्धि के आधार पर ही वो अपने जीवन की दिशा निर्धारित करता है और दूसरों के लिए भी प्रेरक बनता है। इसलिए जो इस कर्म का सृष्टि चक्र में अनुवर्तन नहीं करता, उसका उसके अनुसार व्यवहार नहीं करता, वास्तव में वो केवल इंद्रियों के सुख का ही भोक्ता होता है। इंद्रिया रामः, इंद्रियों को जिसमें प्राप्त सुख प्राप्त हो रहा, आनंद प्राप्त हो रहा था, वो इंद्रियों के वश में हो जाता है, वो इंद्रियों का शासक नहीं कहलाता। जब हम कहते हैं कि मनुष्य का उद्देश्य जितेंद्रिय होना, वशी होना, तो हमारे जीवन का जो लक्ष्य हमें स्पष्ट होना चाहिए कि हम इस प्रकार से अपने विचारों को, अपने क्रियाकलापों को नियंत्रित करें कि हम इंद्रियों पर शासन कर सकें, इंद्रियाँ हमारे ऊपर शासन नहीं करें। हम अपने जीवन के उद्देश्य को स्पष्ट देख सकें कि इन कर्मों को करते हुए भी वास्तव में मैं मुक्त हूँ। ये जो विवेक है कि कर्म इस संसार में आए हैं, लोक व्यवहार के लिए हमें कर्म करना है, कर्म कैसे करना है, किन कर्मों को करना है, ये निर्धारण करना हमारा उद्देश्य है। वो निर्णय लेने के लिए हम स्वतंत्र हैं और यदि हम उन कर्मों को निरपेक्ष भाव से, तटस्थ भाव से करते, निरपेक्ष से तात्पर्य या तटस्थ बुद्धि से है कि ये उसका जो भी फल हमें मिल रहा है उसको हम सहज भाव से स्वीकार करें। तो जीवन में सहज होना आवश्यक है। हमें बहुत सारे ऐसे, इसके साथ ये भी संदेश मिलता है कि हमें बहुत सारे ऐसे कर्म करने होते हैं जो हमें अनुकूल प्रतीत नहीं होते, हमारे मन के अनुकूल नहीं है, जिसे हम सामान्य भाषा में क्या पसंद नहीं है, ये करने में हमें मज़ा नहीं आता। लेकिन उन कर्मों को करते हुए हमारा जो उद्देश्य या कहें कि उसका जो शैली है इस प्रकार की होनी चाहिए कि हम उसमें तटस्थ भाव अपना सकें। जो कर्म करने में आनंद आ रहा है वो तो हम बहुत खुशी से संपादित कर लेते हैं, लेकिन जो काम हमारे मन के प्रतिकूल है उनको भी यदि हमें संपादित करना पड़ रहा है तो हम उसमें अपना संपूर्ण मनोयोग के साथ उस कार्य को करें और उसका जो भी परिणाम हो उसको भोगने के लिए हम तत्पर रहें, तैयार रहें। तभी इस जीवन को हम कुशलतापूर्वक, जैसे उन्होंने कहा कि योगा कर्मसु कौशलम, उस कुशलता को प्राप्त हो सकते हैं कि जिसे हम योग की स्थिति कह सकते हैं, कर्मयोगी की स्थिति कह सकते हैं। अब इसके आगे आता है यस्तु आत्मरतिरेव स्याद आत्मतृप्तश्च मानवा आत्मन्येव च संतुष्टस्तस्य कार्यं न विद्यते। यस्तु आत्मरतिरेव स्याद आत्मतृप्तश्च मानवः, कि जो मनुष्य, यह मानवा, जो मनुष्य आत्मरति एव चा, अपने से ही प्रेम करते हैं, अपने आत्मरति, रति यानी प्रेम, तो स्वयं से ही प्रेम करने वाला है, आत्मतृप्ता और स्वयं से ही तृप्त रहने वाला है, आत्मनि एव संतुष्टः, स्वयं में ही संतुष्ट रहने वाला है, तस्य कार्यम न विद्यते, उसके लिए कोई कर्तव्य शेष नहीं रह जाता। कर्तव्य से तात्पर्य है कि क्या करनी है। यह तीन बातें कही है इन्होंने, आत्मरति, आत्मतृप्त और आत्मसंतुष्ट। ये तीनों एक ही प्रकार के भाव को हम देखें तो संकेत करती है। आत्मरति स्वयं से प्रेम करने वाला, आत्म तृप्त स्वयं से ही तृप्त रहने वाला, अर्थात उसे किसी अन्य की अपेक्षा नहीं है। आत्म, आत्मनि एवं संतुष्टा, स्वयं ही संतुष्ट रहने वाला। यहाँ यदि हम देखें तो हमें उस कहानी की याद आती है जहाँ याज्ञवल्क्य कहते हैं कि आत्मा व अरे दृष्टव्या श्रोतव्या निधिध्यासितव्या। तो उसके साथ साथ वहाँ पे जो ये कहानी है कि व्यक्ति को प्रिय कौन होता है। यदि हम कहते हैं पत्नी को पति प्रिय है तो वो किस लिए है? स्वयं के लिए है, क्योंकि उसके बगैर उसका अस्तित्व नहीं वो खोज पाती। बच्चे प्रिय तो किस लिए हैं? अपने लिए प्रिय है, क्योंकि उनके साथ हमें आनंद की अनुभूति होती है। हमारा जो सुख है, आनंद है, वो उन पर निर्भर करता है। इसी प्रकार से जो अन्य संसाधन, जिन अन्य संबंधों को हम सोचते हैं कि इनके बगैर हमारा जीवन संभव नहीं है, जबकि वास्तविकता ये होती है कि किसी को किसी अन्य की अपेक्षा नहीं होती, केवल वो लोक व्यवहार के लिए ही यहाँ आते हैं। तो इस प्रकार से जब हम इस बात को समझ लेते हैं कि हमें संतुष्टि या आनंद केवल अपने में ही आत्मलीन होकर के ही प्राप्त हो सकता है, जो वास्तविक आनंद है उसके लिए हमें अंतर्मुख होना होगा। अंतर्मुख होने से तात्पर्य है कि हमारा जो वास्तविक स्वरूप है, जो ब्रह्म स्वरूप है, उसका हमें अनावृत्ति करनी होगी, उसको हमें अनावृत करना होगा, उसको देखना पड़ा पड़ेगा और उसके लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं तो उस प्रयासों को करते हुए हम अपने जीवन यापन करते रहें, उस जीवन यापन के लोक व्यवहार का निर्वाह करते रहें। जब ये कुशलता आ जाती है तो वास्तव में वही व्यक्ति कर्मयोगी कहलाता है, वही योग कहलाता है जिसे उन्होंने पहले कहा समत्वम योग उच्यते या योगा कर्म सुकौशलम। तो वहाँ भाव यही है कि हम इस संसार में आए हैं तो इन दोनों के जो हमारा वास्तविक स्वरूप है और जो हमारा लोक रूप है, इन दोनों के बीच संतुलन बना करके हम कर्म करते रहें। और इन दोनों के बीच जब संतुलन स्थापित हो जाता है तो व्यक्ति के लिए कोई कर्तव्य शेष नहीं रहता, क्योंकि जो विहित कर्म है उनको करना उसके लिए अनिवार्य हो जाता है, उनका वो निवारण नहीं कर सकता और उसको संपादित करने में उसे किसी प्रयास की भी आवश्यकता नहीं है, वो सहज भाव से उनको भी संपादित करता चलता है। और दूसरी ओर जो उसका आत्मलीन भाव है, जब वो स्वयं से संतुष्ट हो जाता है, यदि उसे संतुष्टि की बात क्यों कही है कि यदि इस युद्ध के अंदर उसे लग, अर्जुन ये सोच करके युद्ध के लिए तत्पर हो कि इसका जो राज्य प्राप्त होगा, जब हम जीतेंगे तो हम इस राज्य सुख का भोग करेंगे, तो वहाँ पर उसे राज्य की अपेक्षा है उस आनंद की प्राप्ति के लिए, सुख को भोगने के लिए। लेकिन यदि उसको मन में उस राज्य को प्राप्त करने की इच्छा नहीं बचे, वो केवल इसलिए करे क्योंकि वो न्याय के द्वारा उस राज्य को हस्तगत किया है दुर्योधन के द्वारा, तो उसके मन में उस राज्य को प्राप्त करना उसके लिए केवल एक नीति स्थापित करने का कार्य रह जाएगा। तो यहाँ पर इस भाव को स्पष्ट करना अर्जुन के आगे कि तू युद्ध कर रहा है तो युद्ध तेरे लिए अवश्यम भावी है, अनिवार्य है, तो इसका परित्याग नहीं कर सकता क्योंकि लोक में स्थापना करनी है। वास्तव में तू स्वयं से संतुष्ट है, तुझे अन्य की अपेक्षा ही नहीं है। तो जैसे तू राज्य में है उसी प्रकार से तू वन में भी रह रहा है, दोनों में तेरे लिए कोई अंतर नहीं रह जाता, दोनों जगह तू समान सुख का आनंद का अनुभव कर लेता है। तो वहाँ पर ये भाव विकसित हो गया है कि तू स्वयं से संतुष्ट है, तू स्वयं से तृप्त है। तृप्त होना था तो किसी तृप्ति के लिए किसी अन्य की अपेक्षा नहीं रह गई। और आत्मरति, आत्मरति का अर्थ है कि स्वयं से प्रेम करना। अब यहाँ पर आत्मा को भी आत्मवत सर्वभूतानि की बात हम जब करते हैं तो अपने समान ही समस्त भूतों को देखना, तो वहाँ आत्मा का जो विराट रूप दिखाई पड़ता है, जो हम कहते हैं कृष्ण का विराट रूप, उसमें सारे समाहित हैं। तो वो आत्मरति का भाव है कि तू स्वयं से संतुष्ट है, तो तेरे लिए सारे संबंध तेरे अपने अंदर ही दिखाई पड़ रहे हैं। तो किसी भी संबंध के लिए तुझे किसी और को उसको बाह्य रूप से, भौतिक रूप से देखने की आवश्यकता नहीं रह जाती। नैव तस्य कृतेनार्थो न अकृतेन हि कश्चन नाचा अस्य सर्वभूतेषु कश्चिद अर्थ व्याप व्यापाश्रया। कि अब वो कह रहे हैं कि नैव तस्य कृतेनार्थो, और जब इस प्रकार से तस्य कृतेन, तस्य पुरुषस्य, कि उस व्यक्ति के द्वारा कृतेन एव जो कुछ भी कर्म उसने किए हैं उससे कोई प्रयोजन नहीं रह जाता, अर्थात उसमें उसका कोई प्रयोजन नहीं रहता कि उसने जो विहित कर्म किए हैं अकृतेन या नहीं किए हैं उसमें उसका प्रयोजन नहीं रह जाता, वो उसके लिए कोई मायने नहीं रखते, उसके लिए उनकी कोई महत्ता नहीं रहती, उसको कर्म करना है इसलिए वो कर्म कर रहा है। नाचा अस्य सर्वभूतेषु कश्चित अर्थ व्यपाश्रया, और इस प्रकार से समस्त भूतों में, समस्त जीवों में कुछ भी स्वार्थ का संबंध नहीं है, तो वो केवल लोकहित के लिए ही कर्म कर रहा है। तो कृतेनार्थो न अकृतेन, चाहे उसने उन कर्मों को, विहित कर्मों को किया है अथवा नहीं किया है, इसमें उसका कोई प्रयोजन नहीं रहता। प्रयोजन जब होगा, जब हम कहते हैं संकल्प के साथ करना, तो वहाँ पे हम प्रयोजन स्पष्ट कर रहे हैं कि इसलिए कर रहा हूँ। लेकिन जब हमने वो संकल्प के साथ कि मुझे इसलिए ये कर्म करना है, वो केवल कर्म करने के लिए ही कर्म करता है, जिस बात को बारंबार आपको बताया जा रहा है, तब उसका समस्त भूतों में भी किसी भी प्रकार का स्वार्थ नहीं रह जाता। अर्थात जो तू इन सब के साथ अपना संबंध स्थापित करके तू विषाद युक्त हो रहा है, तो जब तूने कर्म के लिए ही कर्म करता है, तब इन समस्त संबंधों को तू स्वयं में ही देखने लगता है। फिर अब तुझे जो कर्म करना है वो लोक अनुग्रह की दृष्टि से करना है, लोक व्यवहार की दृष्टि से करना है। तू यदि इनका वध भी करता है तो उसका कोई पाप तुझे नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ पर जब युद्ध में खड़ा है तो प्रतिपक्षी है और शत्रु को नाश करने के लिए, राष्ट्र की रक्षा के लिए यदि तू हिंसा भी करता है तो उसमें किसी प्रकार की हानि नहीं है, या हम कहें इसमें किसी प्रकार का पाप नहीं है कि तुझे एक पक्ष में होकर के यहाँ पर युद्ध करना है। अस्तु, इसके साथ साथ तिलक की गीता से मैंने आपको बहुत निरंतर जो है उसके जो अध्याय हैं उसको पढ़ने के लिए नोट्स डाल रही हूँ, जो कि पुस्तक है उसका अंश डा, डालती हूँ, उसका आप अध्ययन करिए, उसके साथ साथ इनको पढ़िए, जिससे आपकी दृष्टि का समुचित विकास भी होगा और गीता के वास्तविक जो रहस्य है उसको भी आप समझ सकेंगे।